फ्रेंड्स, डेली लाइफ में अक्सर हम इस तरह के सेंटेंसेस यूज़ करते हैं कि मेरा ये मन कर रहा है, मेरा वो मन कर रहा है, या फिर मेरा ये मन नहीं कर रहा है। तो इस तरह के सेंटेंसेस english में बोलने के लिए हम फील लाइक का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मुझे सोने का मन कर रहा है, I feel like sleeping. मुझे चाय पीने का मन कर रहा है, I feel like taking tea, या फिर I feel like drinking tea. मुझे चॉकलेट्स खाने का मन कर रहा है, I feel like eating chocolates. मुझे पढ़ने का मन कर रहा है, I feel like studying. मुझे पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, I don't feel like studying. Friends, अक्सर हम इस तरह के सेंटेंसेस यूज़ करते हैं डेली लाइफ में कि ये होने वाला है, वो होने वाला है, या फिर ये होने वाला था। जिस भी सेंटेंस में लास्ट में होने वाला, होने वाली जैसे शब्द आते हैं, वहाँ पर हम अबाउट टू का यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं आपको फ़ोन करने ही वाला था, I was about to call you. Light जाने ही वाली है, current is about to go off. Film शुरू होने ही वाली है, the film is about to start. वो सोने ही वाली है, she is about to sleep. मैं मुंबई जाने ही वाला हूँ, I am about to go Mumbai. दूसरों को परेशान करने की आदत छोड़ दो, give up the habit of bothering others. Give up the habit of bothering others. Bothering का मतलब होता है परेशान करना। बहाने बनाने की आदत छोड़ दो, give up the habit of making excuse. Give up the habit of making excuse. Cigarette पीने की आदत छोड़ दो, give up the habit of smoking. Give up the habit of smoking. ईश्वर आपको सलामत रखे, मे गॉड ब्लेस यू। बहुत खूब, वंडरफुल। ईश्वर की कृपा से सब ठीक है, by God grace everything is fine. ये दिन बार बार आए, many happy returns of the day. कितना सुंदर है, हाउ लवली। सुनिए, लिसन। जल्दी चलो, हरी अप। जल्दी आना, हरी कम। चुप रहिए, प्लीज़ कीप क्वाइट। खबरदार, बीवेयर। आप जैसा चाहें, एज you like it. कहीं नज़र ना लगे, टच वुड। तुम बड़े खुश नज़र आ रहे हो, you are looking very happy. You are looking very happy. तुम क्यों उदास हो, why are you sad. Why are you sad. सब सुखी होना चाहते हैं, everyone want to be happy. Everyone want to be happy. उसकी खुशी का ठिकाना न था, his happiness had no limits. His happiness had no limits. तुम्हें किस बात का गम है, What grief do you have, what grief do you have. खुशी बांटने से बढ़ती है। Pleasure increase by sharing, pleasure increase by sharing. सावधान रहो, बी केयरफुल, बी केयरफुल। धीरे चलो, गो स्लोली, गो स्लोली। यहाँ रुको, स्टॉप हियर, स्टॉप हियर। निकल जाओ, गेट आउट, गेट आउट। इधर देखो, लुक हियर, लुक हियर। ये लो, टेक इट, टेक इट। बाहर इंतज़ार करो, वेट आउटसाइड, वेट आउटसाइड। तैयार हो जाओ, बी रेडी, बी रेडी या फिर गेट रेडी। ध्यान रखना, टेक केयर, टेक केयर। क्यों नहीं, वाई नॉट, वाई नॉट। क्या हुआ, व्हाट हैपेंड, व्हाट हैपेंड। बड़े दुख की बात है, हाउ सैड, हाउ सैड। कितनी बुरी बात है, हाउ टेरिबल, हाउ टेरिबल। कितने अपमान की बात है, हाउ डिसग्रेसफुल, हाउ डिसग्रेसफुल। उसकी इतनी हिम्मत, हाउ डेयर ही, हाउ डेयर ही। कितनी बेहूदगी है, व्हाट नॉनसेंस, व्हाट नॉनसेंस। कितनी शर्म की बात है, what a shame, what a shame. छी छी, हाउ डिस्गस्टिंग, हाउ डिस्गस्टिंग। क्या मुसीबत है, what a bother, what a bother. क्या आपको किसी मदद की ज़रूरत है? Do you need any help, do you need any help. मुझे किसी मदद की ज़रूरत नहीं है। I don't need any help, I don't need any help. क्या कोई मेरी मदद कर सकता है? क्या कोई मेरी मदद कर सकता है? Can somebody help me, can somebody help me. काश मैं आपकी मदद कर सकता। I wish I could help you, I wish I could help you. मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ? How can I help you, how can I help you. दोस्तों, जहाँ पर आपको ये कहना हो कि रहने दो, छोड़ो या फिर भूल जाओ, तो आप कहोगे फॉरगेट इट, फॉरगेट इट यानी कि छोड़ो, हटाओ, भूल जाओ। और दोस्तों, अगर कोई आपसे बदतमीज़ी से बात कर रहा है और आप कहना चाहते हो कि तमीज़ से बात करो, तो आप इसे इंग्लिश में कहोगे बिहेव योरसेल्फ, बिहेव योरसेल्फ यानी कि तमीज़ से बात करो। और दोस्तों, अगर आप किसी से ये कहना चाहते हो कि हिचकिचाओ मत या फिर संकोच मत करो, तो इसे इंग्लिश में कहेंगे डोंट हेजिटेट, डोंट हेजिटेट। इसका मतलब होता है हिचकिचाओ मत, संकोच मत करो। और दोस्तों, अगर आप किसी से ये कहना चाहते हो कि मुझ पर विश्वास करो, मुझ पर यकीन करो, तो इसे इंग्लिश में कहेंगे बिलीव मी। बिलीव मी का मतलब होता है मुझ पर यकीन करो, मुझ पर विश्वास करो। देख मुझे गुस्सा मत दिला, देख मुझे गुस्सा मत दिला। सी Don't make me angry. See, don't make me angry. मुझसे क्यों गुस्सा करते हो? Why are you angry with me? Why are you angry with me? क्या तुम पागल हो? Are you crazy? या फिर are you mad? मुझसे इस तरह बात करने की तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? How dare you talk to me like that? How dare you talk to me like that? ज़बान संभाल के। Mind your language. Mind your language. तुम कभी नहीं सुधरोगे। You will never change. You will never change. आसानी से english सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.